Hello friends, Mamtavanshaj vlog में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लेके आए हैं गाजर और तिल से बनने वाले लड्डू की रेसिपी। आप सभी ने गाजर का हलवा और खीर तो बहुत बार खाई होगी, पर गाजर के लड्डू शायद आपने नहीं खाए हैं। तो अगर नहीं खाए हैं तो चलिए बनाते हैं। जो रेसिपी मैंने शेयर किया उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर टू टेस्ट देकर बनाया है। तो आपको जो अच्छे लगे आप उस रेसिपी के अकॉर्डिंग बनाइएगा। सबसे पहले हमने ले लिया है तिल। एक कढ़ाई जो है उसे गर्म कर लिया है और उसके बाद उसमें तिल को हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इन्हें भूनना नहीं है, इनको ज़्यादा नहीं भूनेंगे। जब तक इनका कलर जो है वो बहुत ही हल्का सा गोल्डन ब्राउन होता है, उसके बाद फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। देखिए बिल्कुल भुन चुके हैं, कलर चेंज हो गया। अब हम फ्लेम को ऑफ़ करके इसे दो मिनट और चलाएँगे, जिससे जो है ये ज़्यादा काले ना पड़े। अब इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे तिल को और इन्हें हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। आप चाहें तो इसे पीस भी सकते हैं, इसका हल्का सा कोर्स पेस्ट बना सकते हैं। अब हमने ले ली है गाजर, इसको मैंने बारीक बारीक कस लिया है। उसके बाद कढ़ाई में हम इसे, कढ़ाई में हमने रख लिया है, फ्लेम ऑन कर दी है और थोड़ी सी चीनी ऐड की है इसमें एक कटोरी। और ये मैंने छः सात गाजर ली थी बड़ी बड़ी, उन्हें पतली गाजर ही यूज़ कीजिएगा क्योंकि आगे अंदर इनके जो पार्ट होता है ऑरेंज वाला वो बहुत ही ज़्यादा, अगर आपने मोटी गाजर ली है तो उसमें बहुत ही ज़्यादा ऑरेंज पार्ट होता है जो कि हमें निकालना पड़ जाता है, उसमें मिठास भी कम होती है। तो कोशिश कीजिएगा आप पतली गाजर लें। आप देखिए हमने इसमें चीनी मिक्स की है तो चीनी जो है वो मॉइस्चर को छोड़ना स्टार्ट कर देगी और गाजर में भी जो पानी है उसे अच्छे से हम चलाते हुए इसको जला लेंगे पूरे पानी को। और इसी पानी में आपको अलग से ऐड नहीं करना पड़ेगा कुछ, इसी में जो गाजर है वो पक जाएगी। अब हम इसमें थोड़ा सा ऐड कर देंगे क्रश्ड इलायची। अब इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा इसको हम और चलाएंगे। अब देखिए पानी जो है वो बिल्कुल इसका जल चुका है। अब हम फ्लेम को करेंगे ऑफ और इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसको ना ठंडा होने के लिए हम रख देंगे।
अब इसके बाद हम इसमें मिक्स करेंगे मावा। अब इसमें से ना थोड़ा सा मावा और थोड़ी सी जो गाजर है वो मैंने अलग निकाल के रख लिया पेस्ट। अब थोड़े से ड्राई फ्रूट्स जो अभी आप ऐड करना चाहें और तिल, ये हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। ड्राई फ्रूट्स में मैंने सिर्फ आमंड इसमें ऐड किया है। अब देखिए जो पेस्ट हमने डो जो बनाया है, सॉरी, वो हो गया है ठंडा। बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना, मतलब हल्का गर्म रहे और हाथ भी ना जलाए। अब इसको हम एक सर्कल शेप दे देंगे। देखिए बिल्कुल हमारा जो लड्डू वो बनकर तैयार हो गया है, बहुत ही हेल्दी भी है। इसी तरह से हम सारे लड्डू को बनाकर रख लेंगे। ये हो गया हमारा एक विधि से बनाए हुए लड्डू। हम हम चलते हैं दूसरी विधि से हमें कैसे बनाने। देखिए हमने जो गाजर थोड़ी सी निकाली थी उसे हमने इस तरह से हाथ पे से फ्लैट कर लिया है और थोड़े से मावे की एक मावे को छोटी सी गोली बनाकर इसके अंदर रख देंगे और पूरे गाजर को इसके ऊपर लपेट देंगे, कवर कर देंगे। अब इसके बाद देखिए मैं इसको कट करके दिखाती हूँ, बिल्कुल रसगुल्ले जैसा जैसे रसगुल्ला हो जाता है ना उस तरीके से हो गया है। तो आपको देखिए कितना सुंदर लगा है। आपको जो भी अच्छा लगे आप उसी अकॉर्डिंग बनाइएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन से वाले लड्डू ज़्यादा पसंद आए। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, अपनी फैमिली में फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, बनाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और पास में जो उसके बेल आइकन का बटन है उसे भी ऑल कर दीजिएगा, जिससे सारी वीडियोस आपको मिलती रहें। Thanks for watching my video. Bye bye.